JK news today में सभी दर्शकों का स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इस बात को बल देकर कहा गया है कि बीएसएनएल की सेवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर किया जाए, ताकि जो बीएसएनएल में मुश्किलात का सामना लोगों को करना पड़ रहा है उसमें काफ़ी कमी आए। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए बीएसएनएल समय समय पर टीएसी यानी कि टेलीकॉम एडवाइजरी कमेटी मीटिंग करता आया है। आज ये टेलीकॉम एडवाइजरी कमेटी फिर से है, तो आइए जानते हैं इस मीटिंग में इस बार बीएसएनएल क्या अहम फैसले लेने वाला है।
देखिए, ये तो ठीक कहा आपने कि टीएसी की मीटिंग आज Jammu में हो रही है और आप देख रहे हैं कि Jammu क्षेत्र के सारे जितने भी ऑफिसर हैं वो तो आए हुए हैं, लेकिन जो नए मेंबर्स बने हैं वो भी सारे आए हैं। राजौरी के हैं, सांबा के हैं, Jammu के हैं, आरएसपुरा के हैं। तो जैसे कि रूटीन में क्या रहता है कि भाई हम थोड़ा रिव्यू करते हैं इस मीटिंग में कि फीडबैक आती है ग्रामीण क्षेत्र से, शहरी क्षेत्र से, कहाँ कहाँ ठीक चल रहा है, कहाँ कहाँ नहीं ठीक चल रहा है। जहाँ ठीक चल रहा है वो तो ठीक है, जहाँ नहीं ठीक चल रहा हो तो वहाँ इस मीटिंग में उसकी चर्चा होती है और उसको दुरुस्त करने की बात जो है होती है। जैसे कि कहीं नेटवर्क की कमी होती है, कहीं टावर नहीं चल रहा होता, कहीं और भी कई बारी समस्या होती हैं, कहीं आप मोबाइल जब कॉल करते हैं तो कॉल ड्रॉप हो जाती है। इन सारी समस्याओं पर जहाँ पर चर्चा होती है और इसके साथ साथ कि और कैसे इसको सुदृढ़ बनाया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्शन जो है वो बीएसएनएल के लोग लें और बीएसएनएल के जो ग्राहक हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं जो हैं वो बीएसएनएल की तरफ से मिलें, उस पर भी जहाँ पर चर्चा होती है। लेकिन आपने देखा होगा कि जहाँ पर थोड़ी चर्चा हुई है कि पिछले दिनों बीएसएनएल जो हमारा एक सहयोगी है कि भाई नेटवर्क के लिए, लेकिन बीएसएनएल को पैसे की बड़ी कमी रहती थी। अब इन्होंने तो बताया था कि भाई बीएसएनएल जितना कमाता है उससे कम खर्चा होता है, लेकिन खर्चा करते ही नहीं होंगे तो खर्चा कहाँ से होना था, खर्चे की तो ज़्यादा ज़रूरत है। लेकिन इस पर मैं प्रधानमंत्री जी का आभार प्रकट करना चाहता हूँ और साथ में हमारे जो मंत्री हैं अनुराग ठाकुर जी, उनका भी आभार प्रकट करना चाहता हूँ कि उन्होंने दिल खोल कर इस बीएसएनएल के नेटवर्क को आगे बढ़ाने के लिए, 4G और 5G लॉन्च करने के लिए वो सारी सुविधाएं जो एक बड़ी कंपनी चाहे एयरटेल हो या रिलायंस हो, वो जो अपने ग्राहकों को सुविधाएं देती है वो सारी सुविधाएं बीएसएनएल भी दे सके, तो उसके लिए उन्होंने काफ़ी अच्छा पैकेज जो है वो दिया है। हमें पूरी उम्मीद है कि jammu kashmir में भी जो पिछले दिनों कमियां रही हैं उन कमियों को हम दूर करने का प्रयास करेंगे। बतौर चेयरमैन इस कमेटी के मुझे जहां मौका मिलता है और हम कोशिश करेंगे कि भाई हर तीन चार महीने के बाद एक रिव्यू मीटिंग हो और जो काम चल रहे हैं उनकी भी समीक्षा की जाए, क्या प्रोग्रेस है, कब तक होगा। अभी हमारी मीटिंग शुरू हुई है तो हम इसमें कुछ टारगेट फिक्स करेंगे कि भाई किस क्षेत्र में पहले काम किया जाए, किस क्षेत्र में जो है वो जो ज़्यादा समस्या है उनका समाधान किया जाए। और मुझे पूरी उम्मीद है कि जैसे जहाँ पर आपने देखा होगा बताया गया कि भाई आने वाले दिनों में सर्वे जो है वो चल रहा है, जल्द कंप्लीट होगा। 4G और 5G की कहाँ ज़रूरत है, कहाँ पर टावर लगने हैं, उन टावर्स को भी जल्दी कंप्लीट किया जाएगा ताकि ये जो 4G और 5G के माध्यम से जितनी भी सेवाएं लोगों को मिलनी चाहिए वो जल्द से जल्द मिले।
सर, जैसा कि आपने कहा कि प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि बीएसएनएल की सेवाओं को और स्ट्रेंथन किया जाए, तो इसके लिए क्या आपने मेन टारगेट्स फिक्स किए हैं, फिक्स किए हैं बीएसएनएल?
देखिए, ये जो टावर्स लगे हैं वो टावर्स सही तरीके से चलते रहें, टावर बंद ना हो। और दूसरा, वहाँ पर अगर कहीं कोई कमी आती है तो फ़ौरन वो सेवाएं दी जाएं ताकि वो वहाँ के जो लोग हैं उनको कोई परेशानी ना आए। और 4G और 5G के माध्यम से लोगों को जिस नेटवर्क की ज़रूरत है वो भी उनको मिले, ये हमारी एक प्रायोरिटी रहेगी। ये देश भर की प्रायोरिटी है, लेकिन प्रधानमंत्री जी ने जिस विजन के साथ इसे आगे बढ़ाने का जो निर्णय लिया है वो बहुत सराहनीय है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाले चार छः महीने में ही Jammu kashmir के साथ साथ पूरे देश भर में बीएसएनएल का नेटवर्क जो है वो जो इसकी सहयोगी दूसरी कंपनीज हैं बहुत अच्छा हो जाएगा। और जो लोगों में एक रहता था ना बीएसएनएल के प्रति कि भाई बीएसएनएल की कॉल ड्रॉप हो जाती है, बीएसएनएल का नेटवर्क नहीं मिलता, बीएसएनएल की सेवाएं सही से नहीं मिल पाती, उसमें जो कमियां थी अब वो कमियां दूर हो जाएंगी। मैं आपके माध्यम के, आपके चैनल के माध्यम से लोगों को बताना चाहता हूं कि आइए हम बीएसएनएल को आगे बढ़ें। हम बीएसएनएल की सारी सुविधाएं तो आपको देंगे ही, लेकिन बड़ी से बड़ी कंपनी भी जो आपको सुविधाएं देती है, जो आपका ख्याल रखती है, उससे भी बढ़कर बीएसएनएल का ख्याल रखेगी।
हमारा टारगेट ये है कि जो सर्विसेज हम रन कर रहे हैं वो स्मूथली चलें। उसमें जो इक्विपमेंट इसकी पावर की कमी थी, जिसमें बैटरी बैकअप नहीं था, वो इक्विपमेंट बैटरी आ रही हैं खरीद के, सेंट्रल गवर्नमेंट से खरीद के, वहाँ सेंट्रल प्लेस से दिल्ली से वो अभी डिलीवर होना शुरू हो गई हैं। और हमने लगभग 10% एरिया कवर कर दिए हैं जहाँ बैटरी बैकअप बिल्कुल नहीं था और जो ही पावर जाती थी तो सर्विसेज कट जाती थी। वो अभी फेस्ड मैनर में दो तीन महीने के अंदर अंदर सब जगह बैटरी बदल दी जाएंगी, क्योंकि टावर पावर की वजह से बंद ना हो। एक तो यह है। दूसरा है कि जो डेवलपमेंट है, हम टू जी और थ्री जी ही सर्विसेज हैं और हमारे कंपटीटर जो हैं वो फोर जी और फाइव जी तक आ रहे हैं। तो हमने फोर जी का इक्विपमेंट के लिए प्लान कर दिया है। और जैसे मैंने बताया था ओपनिंग में कि टोटल बाईस सौ टावर्स हैं ऑलरेडी J&K में, वो अभी छत्तीस सौ होने जा रहे हैं। मतलब टावर भी वन पॉइंट फाइव टाइम्स बढ़ रहे हैं और वो वो भी फाइव हंड्रेड डेज़ के अंदर अंदर वो भी हम फोर जी के टावर बढ़ा देंगे। और फोर जी के साथ साथ फाइव जी भी पैरेलल चलेगा, Indian Indian developed equipment, indigenous equipment से ही एक्सपेंशन होगी। ये हमारे टारगेट है। इसमें रहता है कि जैसे हमारे चेयरमैन हैं, ये पूरे कितना इनकी जुरिडिक्शन है, कितने डिस्ट्रिक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, फिर इनके आगे कितने वर्कर्स होते हैं, कितनी फीडबैक आती है कि हमारी सर्विसेज कैसी हैं, इनको हमसे भी ज़्यादा पता लगता है कि किस गांव में कहाँ सिग्नल नहीं है। और ये इसका नाम है टेलीकॉम एडवाइजरी कमेटी। तो ये इनकी एडवाइस हमने लेनी है, फीडबैक पब्लिक ने जो ली है इनसे, और ये हमें एडवाइस करेंगे ऐसा होना चाहिए, फिर प्रायोरिटियाँ फिक्स होंगी कि कौन सा काम सबसे पहले होना चाहिए, कौन सा थोड़ा देर होना चाहिए। ये एक मॉनिटरिंग मैकेनिज्म है और पब्लिक फिगर्स हैं, तो पब्लिक की जो उनकी जो एक्सपेक्टेशंस हैं उनको हमारे सामने डिस्कस कर रखते हैं और हम भी अपनी बताते हैं क्या करना है। और तीन चार घंटे में सारा ब्रेनस्टॉर्मिंग होगी और उस इस कमेटी में, और जो इसके आउटकम निकलेगा उस हिसाब से हम एक्शन करेंगे। तो ये एडवाइजरी नेचर है और इसके हिसाब से हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हमें भी फीडबैक, हमें क्या प्रायोरिटी फिक्स करनी है, ये पब्लिक क्या एक्सपेक्ट करती है, वो इनके थ्रू हमें पता चलता है। फिर चेयरमैन फिर फैसला लेते हैं आगे क्या करना है। तो इसका ये रोल है।
शुक्रिया सर।